तो हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? मेरे साब से अच्छ होगे और अच्छ से प्रपेशन कर रहे होगे आज का टोपिक क्या है? आज का टोपिक जनरलाइज है, ऐसा कुछ नहीं है कि आज अपन किसी चीज के बारे में डिस्कस करने वाले हैं एक्जाम की आज का topic यह है कि हम जब college से निकलते हैं या फिर हम जब preparation स्टार्ट करते हैं तो किस चीज की preparation हमको करनी चाहिए हमारी mentor state क्या रहती है उस चीज के बारे में थोड़ा discussion करेंगे और आपको कौन सी exam के परती कितना सजग रहना चाहिए और कैसे एक exam को tackle करना चाहिए कैसे अपने exam के लिए एक perspective चुनना चाहिए कि मुझे एक exam देनी है तो उसके regarding मैंने एक छोटा सा PPT चोटा सा video प्लान किया है जैसा कि आपको पता है कि हम एक दो दिन से ही active हुए है आप से interact करना हमारे लिए बहुत जरूरी है कि आप कौन सी state में हो और क्या preparation कर रहे हो ठीक है तो start करते है जैसा कि आज का topic हमने जर्नलाइज लिखा है कि आज का topic है discussion about किस किस चीज के बारे में तो ठीक है सबसे पहले हमने एक PPT तेयार किया है उसमें से मैं आपके लिए एक brief point देख लेता हूं कि मैंने क्या prepare किया है ठीक है तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि आप जैसे मान के चलते हैं आप S.S.C.K.S. parents होने के साथ साथ आप किस stage में है एक तो आप हो सकते हो कि अभ आप कॉलेज में हूं ठीक है कॉलेज वाली phase चल रही हो आपकी दूसरा अप कॉलेज की spelling C-L-G लिखिए तो C-O-L-E-G-V लिख सकते हो आप कोई बड़ी वात नहीं है ठीक है वह मैं सौर्ट फ़र्म में बढ़ा रहा हूं तो सौर्ट फ़र्म में आपको समझ आना चीए ठीक है अब आज से कॉन पता चल जाएगा ठीक है जो वो लोग हो सकते हैं जो कॉलेज में है ग्रेजुएट नहीं हुए है और उनकी एज भी अभी नहीं हुई है ठीक है वो लोग हैं दूसरे वो लोग हैं जो ग्रेजुएट हो चुके हैं ग्रेजुएट हो गए हैं और यह exam देने के लिए ततपर हैं, उनको बस पता करना है कि कहा जाना है, ठीक है, तो हर category में तीन तरगे के लोग आते हैं, पहले जो SSC करेंगे सिरिफ only SSC, दूसरे जो railway करेंगे, all exam करेंगे, all exams, तीसरे railway वाले आएंगे, ठीक है, और चौत है, जो अपना UPSC वगरा, जो clear minds हों ठीक है, इन चार तरगे एसपारेंट से अपन क्या समझाना चाहरा हूँ, वो चीज आपको लाश्ट वीडियो तक रहोगे तो समझाएगी, अन्य था नहीं समझाएगी, ठीक है, आगे चलते हैं, तो मैं इस वोड को clear कर देता हूँ, ठीक है, तो सबसे पहले अपन ने किय छो college में हैं, ठीक है, जो college में हैं, उनकी बाते हो रही है, उन में से वो बंदे, जो बंदे UPSC की तियारी करेंगे, वो clear हैं, वो उनको छोड़ दो, वो SSC की तियारी में लेट आएंगे, आएंगे लेकिन लेट आएंगे, अगर उनका किसमत खराब रहा या फिर उनका कु स्टार्टिंग से लेकिन अगर कुछ कंडिशन रही तो रेलेनों सुच करते हैं लेकिन अभी मान लो कि आप एससी में ही हो तो एससी में आपको कौन सी जॉब लेनी है यह जो फेस है सब पर अपलाई है कॉलेज वालों के लिए भी और जो ग्रेजट हो गए उनके लिए लेक यह वीडियो पर पी जाधा न हाएं लेकिन यह वीडियो फुटापूल है मेरे साब से तो एससी करनी है आपको तो एससी क्यों करनी चाहिए ठीक है तो एससे में देखो तीन ऐग्जामस आती है अपनी यहाँ पर अथा CPU मेली सी तीन ऐग्जामा आती है बागィ selection फेयर वाल तो CPU में आपको किन लोगों को जाना चाहिए, तो CPU में जाने के लिए आपको क्या क्या चीजे चाहिए, ठीक है, उन चीजों पर डिसकुशन करते हैं, मैंने नोट किया है, कुछ चीजे भूल जाएंगे, इस टेंडर में पन, तो आइक तो आपके लिए सबसे महन है, कि आपक हाइट होनी चाहिए, हाइट होनी चाहिए और चैस्ट होना चाहिए, जो कि चैस्ट आपका बन जाता है, हाइट आपकी पेदाईशी होती है, मतलब मातापिता से आती है, इस पर आपका कंट्रोल नहीं है, बहुत कम कंट्रोल है, तो ये अगर हाइट हाइट आपकी 170 cm है, यानि कि 5-7, 5-6-7 इन से उपर है, तो आप इस exam को देने के लिए शक्षम हो। ठीक है, कुछी प्राइक को परोलनी है, अगर ना नॉर्मल हो आप, दूसरा, आप graduate होने चीए हो, जो कि आप हो ही जाओगे, अभी कुछ सालों में, अगर graduate नहीं होगे, फिजिकल अच्छा है आपका, तो यहाँ पर एक age मिल जाएगा आपको CGL वालों से, CGL वाले का यह expirates होते हैं, जो पढ़ने में अच्छे होते हैं, तो उनका फिजिकल नहीं हो पाता है, तो फिजिकल की एक ability आपके अंदर है, तो आप CPU दे सकते हो, आपको अच्छा खासा lead मिल सकता है, लेकिन उससे भी आपको जरूरी है कि आपको लेना क्यों हो CPU, क्योंकि CPU में, दिल्ली पुलिस SI, प्लस CAPF की other posts, अब CAPF क्या है, यह paramilitary forces है, paramilitary forces यानि कि यहाँ पर आपके आती हैं, CISF, BSF, ITVP, SSB, और अन्य परकार की forces, ठीक है, उनकी बाते ज्यादा नहीं डीपली नहीं करेंगे, लेकिन कोल मिला के uniform job आती है, uniform jobs, ठीक है, uniform jobs आती है, यह समझ लिया आपने, तो आपको पताएगी, यह तीन चीज तो यार मेरे पास है, मेरे पास height भी है, मैं graduate भी हूँ और मेरे पास physical में भी अच्छा खासा age है, तो इन चीजों के साथ साथ आपको क्या होना चीए, आपको यह चीज जाने चीएगी, यार मुझे location मेरी family रहती है, दिल्ली में, ठीक है, या फिर एक दिल्ली की बात करेंगे, और एक नौर्थिस्ट की बात करेंगे, नौर्थिस्ट, ठीक है, क्यों बाते कर रहा हूँ, क क्यार मुझे दिल्ली पुलिस ऐसा ही मिल जाए, और मुझे चाहिए, चाहिए अंदसें सबको चाहिए होता है, और मैं कर भी लूँगा, तीसरा, जैसे location के साथ साथ आपको अपना nature भी देखना है, क्यार मेरा nature कैसा है, मैं इस source के लिए हूँ की नहीं, मतलब मेरे में, जो पुलिस में क्वालिटी चाहिए, वो मेरे अंदर, देखो, डवलब हो जाती है, लेकिन एक बंदे को इन्विल्ट क्वालिटी होती है, कुछ, अगर वो आपके अंदर है, तो आप अच्छा है, वेल और गुड, तो एक nature, आपका जज होना आना चाहिए, कि मैं हूँ, अगर आपका नेचर भी फिट करता है, फिर आपको location भी match कर जाएगी, आपको पता है कि दिल्ली आपको posting चाहिए, या नौर्टीस्ट आपको posting चाहिए, तो आपको CPO की exam देनी चाहिए, region, दिल्ली में आपकी DPSI की posting होती है, CISF की posting जाती है, यह पर्मानेंट नहीं होती है, इसमें transfer होता रहता है, यह पर्मानेंट होती है, ठीक है, बाकी headquarter, कई-कई forces के वहाँ पे हैं दिल्ली में, कई के नहीं है, तो वो depend करता है, इसके अलावा नौर्टीस्ट वाले जो बंदे हैं, उनको mostly CAPF में जाते हूँ में देख तो उस चीज को priority देके आप CPU में जा सकते हो, CPU में बस दो-तीन चीजे हैं, जो आपके पास lead देती हैं आपको, जैसे CPU है, तो CPU में सबसे पहले आपको, अगर फिजीकल है आपके पास, यह पहली यह जोगी, अगर आपका फिजीकल अच्छा है, तो यह पहली यह जोगी, किते में से, 400 में से, out of 400, समझे रो, कितना वेटेज इंगलिस का, तो अगर आप नौर्थिष्ट से हो, उन आपकी इंगलिस मेरे साब से ठीक रहती है, बाकी जो लोग स्टडी एजुकेशन अच्छी है, उनकी बाते छोड़ दो, तीसरी चीज, लोकेशन मेंटर करती है, अगर लोकेशन आपको दिल्ली चाहिए, नौर्फिस्ट चाहिए, तो यह तीन चीज़े हैं, जो आपको देख लेनी चीए, कि यार मुझे लोकेशन क्या चीए, और चोथा है मेंटली नेचर, क्या आप इस जॉब के लिए सक्षम हो, जोब आपके लिए सक्षम नहीं होती आप जौब के लिए शक्षम हो क्योंकि कल को आप दिल्ली पुलिस में चले भी जाओगे या फिर फोर्सेज में चले जाओगे तो आप फिर CGL दोगे फिर से उस फेस में जाओगे CGL देना है ठीक है तो पहले अपना एक गोल ढूंड़ो की मेरो को वहाँ जाना है ठीक है तो ये तो होगी CPL की बात इसमें सबसे मेटर ये चार ही चीज़े है बाकी तो आप पढ़ाई में अच्छो तो बात अलग है ठीक है अब देखते हैं कि CGL वाले लोग तो CGL में कौन लोग आते हैं CGL मेंनली फोकस एक तो जनरलाइज बंदे हैं जो आल देते हैं जिनका फिजिकल भी अच्छा है मतलब वो कहीं जाने के लिए तयाल है जनरलाइज जनरल बंदा है एक बिलकुल जो सीपियो भी देगा सीएचसल भी देगा और सीजियल भी देगा तीनों देगा और वो हर चीज करेगा उसको कोई इशू नहीं है कि मेरी हाइट उसको पता है कि मेरी हाइट ठीक है मेरा फिजिकल ठीक है तो ये भी देगा ये भी देगा ये भी देगा ठीक है स्टार्टिंग में जब तक उसको Clarity नहीं आती कि मुझे चाहिए क्या लेकिन जिसको Clarity आ गई यार CPU मेरे लायक नहीं है तो CPU का प्री देगा फिजीकल नहीं जाएगा फिजीकल नहीं जाएगा CHSL देगा टाइपिंग नहीं है तो CHSL में टाइपिंग दे के छोड़ जाएगा अब CGL है जो common job है जिसमें हर चीज एक्वल चाहिए ज्यादा पढ़ने के साब से हूँ ठीक है तो यहां पर एक focused बंदे होते हैं एक UPSC वाल बंदर निकल जाता है कभी-कभी और एक focused है जो CGL ही देगा ठीक है तो यह बंदे बहुत कम मात्रा में पाए जाते हैं यह बंदे high priority में पाए जाते हैं जो हर exam देते हैं तो आप कौन से वाले में और एक UPSC वाले होते हैं जो कुछ-कुछ आते हैं और UCGL पहली या दूसरी वारे में निकालके ले जाते हैं तो वो कुछ बंदे अलग हैं और कुछ rare case होते ही है ठीक है तो आप किस criteria में आते हो तो यह देख लो आपको कि आप किस में आते हो आपका क्या अच्छा है क्या अच्छा नहीं है ठीक है जैसे अगर pattern की बात करूं मैं तो CHSL और CGL दोनों का pattern सेम है बस यहां पे typing जादा है 10 प्लस 2 में जो typing है वो CGL स जादा है यहां पर 35 wordpress में मांगते हैं यहां पर 25 मांगते हैं और यहां पर DUM 50 में मांगते हैं ठीक है तो यह चीज एक generalize आपको लग रहा हो complex है लेकिन complex नहीं है लेकिन आपको चीजे किस चीज पर focus करना चाहिए वो चीज में बता रहा हूं अगर आप SST ही बाते करते हो स्रिफ only SST आपका target है तो तो आपको अगर SST target दो CHSL और CGL तो आपको ऐसे देना चाहिए जैसे आप CHSL में भी ना हो आपका तो भी आपको CGL के परावर दुख होना चाहिए जिससे आप अगली बार CGL के लिए दो अगर CGL में नहीं हुआ तो CHSL को भी आपको डंग से देना मजभूरी में दे सकते हो जैसे मैंने दिया था और कई लोग देते भी हैं ठीक फिजिकल की त्यारी हो पाए तो करो बिल्कुल करो आज से ही करने पड़ेगी तो यह हो गया CGL वालोगा CGL वालोगा अपन बता चुके हैं CPMO वालोगा अपन बता चुके हैं CHSL में ऐसा और 50 प्लस चाहिए DO के लिए वाना JSA वगरा LDC वगरा मिल जाएगा यह आपका हो गया स्लेवस सेम है इसका स्लेवस जो है वो सी सिमिलर टू CGL है तो आपको इसमें और इसमें ज्यादा सोचने की जरूत नहीं है अगर आप दोनों में से कोई इसी एक्जाम दे रहो तो टायर वन सेम है टायर टू मोस्टली सेम है कुछ मार्क्स का फरक है बस यह है कि और टायर थरी जो की टाइपिंग है तो तीनों फिस इन दोनों एक्जामों में सिमलर है CGL अलस्में ठीक है तो इन दोनों एक्जामों को आप कमीट करो जैसे अब ही 10 CGL का एक्जाम लग जाएगा जुलाई में तो 10 प्लस 2 को आप सिंसिरली दो उसके लिए पड़ो CGL के कुषिन करो ऐसा करो मिक्स कर दो दोनों कुषिनों को ऐसा नहीं है कुछ पैटरन का खेले अलग से सेम ही कुषिन आते हैं सेम ही पैटरन है सब कुछ सेम है तो आपको दोनों एक्जामों को लेज़ेत हैं अब Wegल के में बता दिया हां फिजीकल है फिजीकल इस्टेंडर होने चाहिए हरा हा helt माएणियरति है लोकेशन अगर आपको दिल्ली चाहिए तो यह पोस्ट देनी चाहिए हा यहां पे जो पोस्ट है यहां पे लोकेशन आप डिफाइन नहीं कर पाते आपका इसा हो जाता है कि आपके पास rank अच्छी है तो ही location आप choice की ले पाते हो, यह All India Post है, तो जैसी rank लाओगे वैसा आपको मिल जाएगा, मैं ज्यादा इस पर घच पच नहीं करूँगा, एक generalized overview था कि आप कैसे select करें, तो CGL, CHSL सेम है, अगर आपके थोड़ा भी हमकम है, जैसे आ नेचर पर बहुत ध्यान दे रहा हूँ, क्योंकि कल को आप लग भी जाओगे, तो भी आप छोड़के फिर दर ही आओगे, तो पहले से focus रहें, क्योंकि बहुत case है, बहुत लोग है ऐसे, अभी हादसा तो नहीं बताना चाहिए रहा है, लेकिन हमारा ही batch का, CPO 2017 का, ऐसी च लेकिन जॉब का भी कुछ पेसर रहता है, और भी अधर पेसर होते हैं इंसान पर, तो यह वाली चीज, नेचर वाली, थोड़ा sincerely ध्यान दे, पता जला आपने CPO टॉप कर लिया, CPO म अच्छी रेंग मिलके दे लिए, फिर आप को उसर हो गया, CGL हो देना चीए था, तो CGL तो पहले ही डिसाइड कर लें कि कौन सी पोस्ट देनी है, हाला कि इन दोनों जो पोस्ट के साथ आप CPO दे दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन CPO पे इतना फोकस मत करोगी, CGL चूट जाए, ठीक है, तो यह तीनों पोस्ट हो गई, अब आते हैं, रेल्वे वाले सुरू से रेल्वे का क्रेज है, स्टार्टिंग जो हैं, टॉप लोग हैं, रेल्वे की इच्छा लेके परदा हुए हैं, हम रेल्वे में जाएंगे, दूसरे, जो SSC से भागे हुए हैं, और रेल्वे ने अब रेल्वे पकड़ लिया हैं, ठीक है, रीजन, कुछ रोग त से इंग्लिस नहीं आती, और दूसरे लोग लोग हैं, जिनका by default इसमें नहीं हुआ, तो इसमें selection हो गया, या फिर इसका, वो बैक अप देते हैं, बैक अप बना के देते हैं, इसको बैक अप, ठीक है, अपर किन लोग का future खत्रह में हैं, इन लोग का, इंग्लिस वालो का, ऐसा भी नहीं है, क्योंकि इनके पास area कम है, हाला कि इनका selection से रेल्वे में हो सकता है, chances इनके रेल्वे में होने के ज़्यादा है, अगर आप fully focused रहें, तो इस रेल्वे में अच्छा इनको टक कर दे सकते हैं, इन लोग को, जो CGL से आये हैं, गोम गाम के, तो आप choice कर और technician की, I think, खतम हो गई है, और ELP वगएरा की भी आती है, तो पोस्टे काफी आती रहती है, आप non-tech से होने चाहिए, graduate होने चाहिए, ठीक है, उसके अलावा, आप ये चीज देख लिजी कि आप English से डढ़ते हो, नहीं ड़ते हो, कौन से किस area में आ पा रहे हो, तो उसमें फोकस रो, ऐसा नहीं है कि आपको English थोड़ी आती है, थोड़ी से देखो ना तो SSC चलेगा, और ना railway फोकस होगा, तो आप स्टार्टिंग से ही अपना रिदम बना के रखें, आप किस चीज में हो, अगर English नहीं आती तो सिर्फ railway करें, railway आपके लिए बैस्ट है, बागी state क बात मैं नहीं करूंगा, इस टेट का आपको पता है, इस टेट वाले लग होते हैं, उसके लावज जो railway फोकस है, उनका कोई तोड़ नहीं है, वो railway में ही लगे रहते हैं, या तो उनका सेलेक्शन होता है, अगर वो हार नहीं मानते तो, अगर हार मान जाते हैं, तो फिर व भगवानी मालिक हैं उनका, कि क्या होगा, ऐसे कह नहीं सकते किसी की लाइफ में, क्या पता वो अच्छे बनके और कुछ स्टेट का निकाल लें, तो यह एक जनरल ओवर्विव था, कि कौन से लोग, किस प्रकार की लोग, कौन कौन सी एक्जाम की तियारी करते हैं, ठीक है बाकी, देखो एक्जाम रेलवे हो, या एसेसी हो, तीन चीजे सेम हैं तीनों में, कौन है इनमें, मैथ है, रीजनिंग है और जीक है, अभी हो सकता है कि कभी रेलवे की जीकी खराब आजाए, कभी एसेसी की खराब आजाए, कभी रीजनिंग इसकी अच्छी आजाए, कभ पर जो फरक है वो इंग्लिस का है तो इस पर देख लिजे आपकी कमांड कैसी है और अगर आप कॉलेज में हो तो इंग्लिस की कोचिंग स्टार्ट कर लेजिए जिससे आप दौनों की एकजाम दे पाओ सबसे पहली प्राइटी आपके इंग्लिस होने चीए कि इंग्लिस को म तो आप आदा S.S.C. तो छूट गया मनला S.S.C. बाला पूरा पार्ट छूट गया लेकिन दौनों को कम्बाइन करके पड़ो या फिर दौनों को वाइफर कर लो कैसे पढ़ना है आपको आपकी रुची क्या है ठीक है बाकी तीनों जौब को वारे में S.S.C. की बात कर च सबसे बुरा है आपको जो मुकाम आपने बोला है कि मुझे यह करना है तो उसके प्रती एक तरगे से फोकस रहे और C.P.O. वाले एस पारेंट्स जिनों का C.P.O. में सेलेक्शन भी हो गया है और C.P.O. में और फिर देने वाले है वह अपने एक तरगे से नेचर अपने आ किसी भी पोस्ट को हाइप से ना जनरेट करें कि मुझे यह अच्छा लग रहा है यह बंदा इत्ता घूम रहा है यह तक मारा है तो मैं इस पोस्ट को लोगा तो उस चीज़ पर थोड़ा द्यान रखें बाकी कुछ नहीं है अपने नेचर के इसाब से अपनी सिच्वेशन ठीक है तो वो आपकी individual personality है आप कैसे हो कैसे deal करते हो तो मेरा एक overview था कि exam में कौन कौन सी लोग कैसे कैसी situation हो में हैते हैं सबसे पहली बात अपने आपको control में रखो किस exam को पढ़ाई करके आपको देना है यह आपकी choice है notes आपको हर जगे available है maybe in future मैं भी आपको question कराऊ मैस के क्या पता reasoning के भी करा दू पहली variety जो रहेगी उसके बाद English जिके जो भी revision जैसा भी रहे जैसा situation deal होती है अपने साथ वैसा अपने try करेंगे तो देखो एक basically आपको क्या करना है आपको एक exam focused रहना है बस यही इस वीडियो का motto था कि आप exam focused रहो ऐसा नहीं है कभी bank में चले जा रहे हो कभी railway में चले जा रहे हो कभी SSC में चले जा रहे हो bank area की मैंने बात करी नहीं है तो bank area भी एक है आपके पस बसता है लेकिन bank अलग है और bank में लोग कम रुची रखते हैं रखते हैं जो bank में जाते हैं ठीक है तो bank का मैंने नहीं किया मैंने SSC और railway का ही बोला है तो आपका understanding क्या है तो उसे साब से बताईए एक वीडियो थोड़ी complex हो गई है मानता हूँ क्योंकि प्लानिंग पूरी नहीं थी और पहली वीडियो है तो थोड़ा गलती हो तो ignore कीजेगा इसे के साथ जय हैं जय वारत बाई